Hello friends, welcome to my channel Eduphile. आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक tensor के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जिसका physics और मैथमेटिक्स में बहुत ज़्यादा एप्लीकेशंस है। हम इसके एप्लीकेशंस की बात करें तो इसका physics में आपने मैकेनिक्स पढ़ा होगा, इलेक्ट्रोडायनेमिक्स पढ़ा होगा, जनरल रिलेटिविटी पढ़ी होगी, तो इनमें बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन है। साथ ही साथ मैथमेटिक्स में इनका बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन है, तो इसलिए आपको पता होना चाहिए tensor होता क्या है। तो सबसे पहले चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे vector से। तो vector क्या होता है? Vector ऐसी क्वांटिटी होती है जिसमें मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होता है। फॉर एग्जांपल वेलोसिटी या फिर डिस्प्लेसमेंट। तो अगर हम डिस्प्लेसमेंट की बात करें from point O to A, अगर हमें डिस्प्लेसमेंट कैलकुलेट करना है तो हम क्या करेंगे, कैसे निकालेंगे? तो डिस्प्लेसमेंट में आप जानते हैं आपके पास डायरेक्शन भी होनी चाहिए और मैग्नीट्यूड भी होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे ओ टू ए, तो यहाँ पे इसकी डायरेक्शन होगी। मैग्नीट्यूड की बात करें तो एक्स से टू, वाई से थ्री एंड जेड से फोर यूनिट, इस तरीके से। तो हम इसको लिख सकते हैं O A vector is equal to two I cap plus three J cap plus four K cap. अब यहाँ पे टू थ्री फोर क्या है? ये है कंपोनेंट्स। ये क्या है? ये हमारे टू थ्री फोर ये सब क्या है? कंपोनेंट्स है। और ये आई जे के क्या है? ये हमारे हैं बेसिस vector या फिर जिसको आप यूनिट vector भी कहते होंगे। आई जे के हमारे हैं बेसिस vector, जो कि एक तरीके से डायरेक्शन को आपके दर्शाते हैं। एक्स एक्सिस के अलोंग आई कैप हम लेते हैं, वाई एक्सिस के अलोंग जे कैप हम लेते हैं और जेड एक्सिस के अलोंग के कैप हम लेते हैं, इस तरीके से। तो इस तरीके से आपने यहाँ पे समझा हम डिस्प्लेसमेंट कैसे पता करते हैं, उसमें हमें डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों की जरूरत होती है। तो यहाँ पे समझने वाली बात क्या है? यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि vector, vector को डिफाइन करने के लिए हमें एक कंपोनेंट के लिए कम से कम एक बेसिस vector की जरूरत होती है। जैसे कि मान लीजिए इस कंपोनेंट के लिए हमें एक बेसिस vector की जरूरत हुई, इस कंपोनेंट के लिए हमें एक बेसिस vector की जरूरत हुई, इस कंपोनेंट के लिए हमें एक बेसिस vector की जरूरत हुई। तो यानी one basis vector पर कंपोनेंट हमें जरूरत होता है to define a vector, one basis vector पर कंपोनेंट। ये आपको समझ में आया। अब चलिए scalar समझते हैं। तो scalar क्या होता है? Scalar जैसे कि आप समझ सकते हैं डिस्टेंस हो गया, आपका टेम्परेचर हो गया, मतलब ऐसी क्वांटिटी जिसमें केवल मैग्नीट्यूड हो, डायरेक्शन ना हो। तो फॉर एग्जांपल हम लेते हैं टेम्परेचर। तो टेम्परेचर मान लेते हैं यहाँ पे थर्टी डिग्री सेल्सियस है, तो थर्टी डिग्री सेल्सियस में डायरेक्शन का कोई रोल नहीं है, यहाँ पे थर्टी डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है। तो इसमें आपको क्या पता है, केवल और केवल मैग्नीट्यूड। तो देखिए ये भी तो एक कंपोनेंट हुआ थर्टी डिग्री, तो ये एक कंपोनेंट है, इसको डिफाइन करने के लिए हमें क्या कोई बेसिस vector की जरूरत पड़ रही है? क्या इस कंपोनेंट को डिफाइन करने के लिए हमें कोई डायरेक्शन की जरूरत पड़ रही है? नहीं। तो हम कह सकते हैं scalar जो होते हैं उनको डिफाइन करने के लिए हमें जीरो बेसिस vector की जरूरत होती है, जीरो बेसिस vector की जरूरत होती है। और vector को डिफाइन करने के लिए वन बेसिस vector की जरूरत होती है पर कंपोनेंट। ये दोनों आप समझ गए होंगे। अब चलिए बात करते हैं, हम लोग एक क्यूब लेते हैं। क्या लेते हैं? एक क्यूब। जैसे ये, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे क्यूब है। तो इस क्यूब को हम क्या कर सकते हैं, इस क्यूब पे मान लीजिए स्ट्रेस लग रहा है। अब स्ट्रेस क्या होता है? Force per area, force divided by area होता है स्ट्रेस। तो इस, इस, इस तरफ से फोर्स लग रहा है, इस तरफ से फोर्स लग रहा है, इस तरफ से फोर्स, मतलब कि आप जानते हैं कि थ्री डायमेंशन होते हैं। तो थ्री पॉसिबल डायरेक्शन से फोर्स लग सकता है इस पर, थ्री पॉसिबल डायरेक्शन से इस पर फोर्स लग सकता है, यानी इस डायरेक्शन से, इस डायरेक्शन से, इस डायरेक्शन से फोर्स लग सकता है। अब देखिए इस पे जो फोर्स लगेगा उसके टोटल जो स्ट्रेसेस होंगे, अब स्ट्रेस क्या होता है, फोर्स डिवाइडेड बाय एरिया, तो फोर्स डिवाइडेड बाय एरिया होता है, तो इसके जो टोटल स्ट्रेसेस होंगे इस क्यूब पे वो नाइन पॉसिबल स्ट्रेसेस होंगे। कितने होंगे, nine possible stresses. For example इधर आपका फोर्स लग रहा है तो एक इस तरफ लग सकता है, एक इस तरफ लग सकता है और एक इस तरफ लग सकता है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, एरिया को भी एज अ vector कंसीडर करना है, एरिया को भी एज अ vector कंसीडर करना है। तो अगर हम देखें तो टोटल नाइन आपके पॉसिबल स्ट्रेसेस होंगे। आप इस तरीके से भी देख सकते हैं यहाँ पे। अब भाई थ्री डायमेंशन है तो इस तरीके से हमने बनाया। फिर यहाँ पे आप समझ सकते हैं ये वन वन मान सकते हैं यहाँ पे, जैसे यहाँ पे हमने माना है वन वन। फिर इस तरफ आपका वन टू हो जाएगा जो इस डायरेक्शन में है, वन टू हो जाएगा, इस डायरेक्शन में आपका वन थ्री हो जाएगा। ऐसे आप ले सकते हैं। तो टोटल आपके नाइन पॉसिबल स्ट्रेसेस होंगे यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे जो नाइन तरह के हैं, तो क्या हम नाइन जो अलग-अलग तरह के फोर्सेस हैं हमारे, क्या हम उनको सिंपली ऐड कर सकते हैं? तो आंसर होगा नो, आंसर होगा नो। इन नाइन फोर्सेस को हम ऐड नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते हैं? क्योंकि देखिए भाई इस तरफ से लग रहा है तो ये क्यूब को क्या कर सकता है, स्ट्रेच कर सकता है इस तरफ से, और इस तरफ से स्ट्रेच, इस तरफ से स्ट्रेच कर सकता है। अगर हम इस तरफ लगा दें तो कंप्रेस हो जाएगा, यानी कि इस तरह से दब जाएगा, इस तरफ से स्ट्रेच हो जाएगा। और इस तरफ डायरेक्शन लगा दें तो इस तरह से फैल जाएगा, थोड़ा सा क्यूब का शेप डिफॉर्म हो जाएगा। और इस तरफ से लगा दें तो ऐसा हो जाएगा, मतलब शेप क्या हो जाएगा, थोड़ा सा अलग-अलग तरीके से हो जाएगा। भाई नाइन फोर्सेस तो हैं, लेकिन इन फोर्सेस का नेचर अलग-अलग है, तो इसलिए हम इन फोर्सेस को ऐड नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये आपने समझा, इनको हमें अलग ट्रीट करना होगा, इन नाइन स्ट्रेसेस को हमें अलग ट्रीट करना होगा। तो हम इनको कैसे ट्रीट करेंगे? तो यहाँ पे जो स्ट्रेस होगा हमारा, that is sigma is equal to, जिसको हम लोग मैट्रिक्स के रूप में लिखेंगे, sigma one one, sigma one two, sigma one three and sigma two one, sigma two two, sigma two three, sigma three one, sigma three two and sigma three three. इस तरीके से हम मैट्रिक्स के रूप में लिखेंगे यहाँ पे। तो ये आपने समझा, इसको हमने मैट्रिक्स के रूप में लिखा। तो दैट मीन्स यहाँ पे हमें इतने सारे चीज़ों की ज़रूरत हुई। तो ये सब क्या है, ये सब हैं इनके कंपोनेंट्स। ये सब क्या है, कंपोनेंट। जैसे यहाँ पे टू थ्री फोर इसके कंपोनेंट थे, तो वैसे यहाँ पे इसके कंपोनेंट ये सारे हैं। तो आप क्या कह सकते हैं, यहाँ पे मैट्रिक्स है, ये ये क्या है, एक मैट्रिक्स है। तो दैट मीन्स मैट्रिक्स जो होता है वो tensor होता है क्या? दैट मीन्स मैट्रिक्स जो होता है वो tensor होता है? ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं होता है। यहाँ पे मैं क्लियर करना चाहूँगा, मैट्रिक्स जो होता है वो tensor नहीं होता है। मैट्रिक्स जो होता है वो जस्ट एक एरे ऑफ नंबर्स होता है, एक एरे ऑफ नंबर्स होता है मैट्रिक्स। और जबकि tensor क्या होता है, tensor आपके नंबर्स तो हैं, लेकिन साथ ही साथ में उसकी क्या है, बेसिस vector की भी जरूरत पड़ेगी। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कितने बेसिस vector की जरूरत पड़ेगी पर कंपोनेंट, तो यहाँ पे टू बेसिस vector पर कंपोनेंट की जरूरत पड़ेगी आपको। यहाँ पे टू बेसिस vector पर कंपोनेंट, इसका मतलब क्या है, इसको मैं आपको समझाता हूँ। देखिए Two basis vector per component इसको हम लिख लेते हैं। यहाँ पे देखिए zero basis vector per component, यहाँ पे one basis vector per component और यहाँ पे two basis vector per component. मतलब क्या है इसका, देखिए मतलब ये है कि यहाँ पे एरिया के लिए हम डायरेक्शन लेंगे एक, तो एक एरिया के लिए हो जाएगा और दूसरा फोर्स के लिए। तो मान लेते हैं एरिया इस, इस, इस अलोंग, इस तरफ अलोंग कर रहा है और फोर्स इस तरफ अलोंग कर रहा है, तो एक एरिया का हो जाएगा और एक फोर्स का हो जाएगा। एरिया को भी हम एज अ vector ट्रीट करेंगे यहाँ पे, सरफेस एरिया, सरफेस एरिया को। तो यहाँ पे इसीलिए two basis vector per component होगा। तो ये हमारा tensor है ऑफ रैंक टू। देखिए रैंक कैसे डिफाइन करेंगे, अगर एक बेसिस vector पर कंपोनेंट है तो हम उसको कहेंगे tensor of rank one, और two basis two basis vector per component है तो हम उसको कहेंगे tensor of rank to. बहुत ही सिंपल है। तो ये आपने यहाँ पे समझा, इसको हमने मैट्रिक्स के फॉर्म में लिख दिया। और मैट्रिक्स जो होता है वो tensor नहीं होता है, क्योंकि हमें पता है मैट्रिक्स जो होता है एरे ऑफ नंबर्स होता है, जबकि tensor में हमें बेसिस vector की भी जरूरत पड़ती है। तो अब चलिए tensor की डेफिनेशन को समझते हैं, फिर उसके बाद मैं आगे इसको और एक्सप्लेन करता हूँ ताकि आपको और अच्छे से क्लियर हो। तो in a m dimensional space a tensor of rank n is a mathematical object that has n indices, m to the power n components and obeys certain transform rule, transformation rules. देखिए मान लेते हैं n डायमेंशनल स्पेस है। अब m डायमेंशनल का मतलब जब हम लोग ज़्यादातर थ्री डायमेंशनल स्पेस में रहते हैं, थ्री डी में रहते हैं भाई, length breadth and height, three dimension space, जैसे कि आपका रूम हो गया, तो थ्री डायमेंशनल स्पेस है मान लीजिए, तो a tensor of rank n, rank n मान लेते हैं, चलिए रैंक टू है, थ्री डायमेंशन है यहाँ पे हमारा ये, और रैंक इसका कितना है, टू है। तो इज़ ए मैथमेटिकल ऑब्जेक्ट, एक मैथमेटिकल ऑब्जेक्ट है दैट हैज़ एन इंडिसीज, जिसके एन इंडिसीज हैं, मतलब जितना रैंक उतना इंडिसीज। अब देखिए इंडिसीज कैसे हम डिफाइन करेंगे, यहाँ पे मैंने जो लिखा है आप देख सकते हैं ये इंडिसीज है, जैसे one one, one two, one three, ये सब क्या है, इंडिसीज है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दो इंडिसीज हैं और रैंक भी इसकी कितनी है, दो ही तो है, आपने अभी निकाला है रैंक कितनी है, दो है। तो ये आपने समझा यहाँ पे। तो ये आपको समझ में आया कि भाई थ्री डायमेंशनल स्पेस हमने लिया और रैंक टू लिया हमने, और इंडिसीज भी कितने होंगे, टू होंगे। And m to the power n component, component क्या है, ये हैं आपके जो ब्रैकेट में लिखे हुए हैं, ये कंपोनेंट है आपके मैट्रिक्स फॉर्म में जो लिखे हुए हैं। तो M to the power n component, इसका मतलब क्या है, देखिए एम डायमेंशन है, दैट मीन्स थ्री डायमेंशन है, और इसका एम टू स्क्वायर होगा क्योंकि यहाँ पे रैंक टू है, यानी एन रैंक का है तो थ्री का स्क्वायर कितना होगा, नाइन। तो यहाँ पे कितने कंपोनेंट है, नाइन कंपोनेंट है। ये आपको समझ में आया tensor का रूल, tensor का मतलब। अब आगे मैं बताता हूँ, ये होंगे ओबे करेंगे सर्टेन ट्रांसफॉर्मेशन रूल को, मतलब कि हम क्या करेंगे, इनके कोऑर्डिनेट को शिफ्ट करते जाएंगे। कोऑर्डिनेट सिस्टम हम अलग-अलग कोऑर्डिनेट सिस्टम कंसीडर कर सकते हैं। भाई किसी भी क्वांटिटी को डिफाइन करने के लिए हम अलग-अलग कोऑर्डिनेट सिस्टम कंसीडर कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल एक बॉल है इस तरीके से मूव कर रहा है, तो हम इधर एक्स कर दें, इधर वाई कर दें, या फिर इसको और रोटेट करके इधर एक्स कर दें, इधर वाई कर दें। तो हम क्या कर सकते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन कर सकते हैं यहाँ पे।
ये कुछ अलग ट्रांसफॉर्मेशन रूल को फॉलो करेगा, उसको हम tensor कहते हैं। ये आपको समझ में आया tensor क्या होता है। अब देखिए इट इज डिफाइन, अब रैंक ऑफ tensor क्या होता है इसको मैं फिर से डिफाइन करता हूँ। It is defined as the number of direction required to describe it, यानी कि नंबर ऑफ डायरेक्शन आपको चाहिए रैंक किसी भी tensor को डिफाइन करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आपका रैंक कितना है, वन है, क्योंकि आपको एक बेसिस vector पर कंपोनेंट की जरूरत है। यहाँ पे रैंक टू है क्योंकि आपको दो बेसिस vector पर कंपोनेंट की जरूरत पड़ी यहाँ। तो ये आपने समझा। A tensor of rank zero is called scalar. यहाँ पे मैंने आपको बताया यहाँ पे कितना है, जीरो है, जीरो बेसिस vector की जरूरत पड़ रही है, तो दैट मीन्स यहाँ पे रैंक जीरो होगा, और वन रैंक है तो उसको vector कहते हैं हम। तो ये था tensor के बारे में। अब इसके ट्रांसफॉर्मेशन रूल को जब तक हम नहीं जानेंगे तब तक इसकी डिफिनीशन कंप्लीट नहीं होगी। तो अब चलिए tensor का करते हैं हम ट्रांसफॉर्मेशन। अब चलिए देखिए ट्रांसफॉर्मेशन को मैं आपको समझा दूं। देखिए ट्रांसफॉर्मेशन जैसे कि मान लीजिए एक बॉल इस तरीके से इस पे से ऐसे ऐसे मूव कर रही है, इस तरफ मूव कर रही है, तो हमने एक्स इधर लिया, वाई इधर लिया, मतलब एक्स इधर ले लिया, वाई इधर ले लिया। फिर हमने क्या किया कि उसी एक्स वाई को थोड़ा सा ऐसे रोटेट कर दिया, एक्स को इधर रोटेट कर दिया, वाई को इधर रोटेट कर दिया, फिर एक्स और वाई को इधर और रोटेट कर सकते हैं। मतलब क्या कर सकते हैं, कोऑर्डिनेट को डिफरेंट डिफरेंट कोऑर्डिनेट को हम कंसीडर कर सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट कोऑर्डिनेट सिस्टम को हम ले सकते हैं उस बॉल की वेलोसिटी को डिफाइन करने के लिए। तो ये बताइए क्या उस बॉल के वेलोसिटी के फिजिकल नेचर पे कोई फर्क पड़ेगा? नहीं पड़ेगा। तो दैट मीन्स आप समझिए इसको, ट्रांसफॉर्मेशन को। It is often desirable to know the value of a tensor property in a new coordinate system. हमें न्यू कोऑर्डिनेट सिस्टम में डिफाइन करना है किसी भी tensor को, तो हम कैसे करेंगे? तो चलिए जल्दी से समझते हैं। यहाँ पे अगर हम एक vector पी कंसीडर कर लें, vector पी कंसीडर कर लें जिसका component P one, P two, P three है। जैसे यहाँ पे आपने एक vector लिया था ओ ए जिसका कंपोनेंट टू थ्री फोर था, वैसे हम पी लेंगे तो उसका P one, P two, P three हो जाएगा कंपोनेंट। अब देखिए ये जो P one, P two, P three है उसको हमने X one, X two, X three axis में डिफाइन किया है। जैसे यहाँ पे आपने एक्स वाई जेड एक्सिस लिया, यहाँ पे हमने X one, X two, X three axis लिया है। अब X one, X two, X, X three axis कहाँ पे है इसको मैं आपको थोड़ा सा शो कर देता हूँ। ये है आपका X one, X two, X three axis इसको। अब हम क्या करना चाहते हैं कि जो हमारा vector पी है उसको हमने डिफाइन किया है इस तरीके से X one, X two, X three axis में। हम चाहते हैं कि इस पी को हम डिफाइन करें P one dash, P two dash, P three dash के टर्म में। अभी हमने P one, P two, P three के टर्म में डिफाइन किया है, अब हम P one dash, P two dash, P three dash के टर्म में डिफाइन करना चाहते हैं along new coordinate axis Z one, Z two, Z three. तो हमें ये करना है। तो देखिए यहाँ पे पहले हमारा कोऑर्डिनेट क्या था, X one, X two, X three, ये कोऑर्डिनेट एक्सिस था हमारा। अब हम न्यू कोऑर्डिनेट एक्सिस ले रहे हैं J one, Z one, Z two, Z three, मतलब हमने क्या किया, रोटेट कर दिया। अब हमने क्या कर दिया, इसको रोटेट कर दिया। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले उस क्वांटिटी को डिफाइन करने के लिए, जैसे कि मान लीजिए आपका क्वांटिटी है पी, यहाँ पे ये ओल्ड कोऑर्डिनेट सिस्टम में है आपका क्वांटिटी पी, जिसके एक्स एक्सिस के along P one, X one axis के अलॉन्ग पी वन कंपोनेंट है, इसके अलॉन्ग पी टू कंपोनेंट है, इसके अलॉन्ग पी थ्री कंपोनेंट है, ये तो आपको पता ही होगा। अब हमें क्या करना है, नए एक्सिस के अलॉन्ग इसको डिफाइन करना है, Z one, Z two, Z three, same चीज़ को। तो उसको हम कैसे डिफाइन करेंगे, उसके लिए हमें रिलेशन पता होना चाहिए ओल्ड कोऑर्डिनेट सिस्टम और न्यू कोऑर्डिनेट सिस्टम में, इनके बीच में हमें रिलेशन पता होना चाहिए। मतलब कि भाई रोटेट हुए हैं तो इनके बीच का हमें एंगल पता होना चाहिए। जैसे कि आप इसके बीच का एंगल पता करिए, आप क्या करिए इसके बीच का एंगल पता करिए, आप इनके बीच का एंगल पता करिए, इनके बीच का एंगल पता करिए, आप इनके बीच का एंगल पता करिए, यानी टोटल आप नाइन तरीके के एंगल पता करेंगे तो तब जाके आप P one, P two, P three से P one dash, P two dash, P three dash निकाल पाएंगे। तो ये आपने समझा। आपको सबसे पहले क्या करना है, we first need to define how the coordinate system are related to each other, मतलब कैसे रिलेटेड है इसको हमें डिफाइन करना है। This can be done by noting the angle between each axis. अब there will be nine angles, total nine angles होंगे, तो इसको अब हमें करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने क्या किया है, जैसे हमारा पी vector था तो उसके कंपोनेंट होंगे P one, P two, P three. अब हम डिफाइन करने वाले हैं न्यू कोऑर्डिनेट सिस्टम, यानी Z one, Z two, Z three. तो इस तरीके से हम यहाँ पे डिफाइन कर देते हैं। चलिए ये हमारा यहाँ पे हो जाएगा इस तरीके से, ये इस तरीके से हो जाएगा और ये इस तरीके से हो जाएगा। ये हमारा कोऑर्डिनेट सिस्टम, ये आपको समझ में आया। अब देखिए यहाँ पे ये हमारा है, ये हमारा हो जाएगा Z2 और ये हमारा हो जाएगा Z1 और ये हमारा हो जाएगा Z3। अब यहाँ पे मैंने कुछ अलग लिया है, आप यहाँ पे कुछ अलग लेंगे। भाई आप चाहे जिस तरीके से कोऑर्डिनेट सिस्टम कंसीडर कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसके अलावा आपने P2 लिया था, तो देखिए ऐसे मिलाते हैं हम लोग कंपोनेंट को। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसको हमें डिफाइन करना है। तो यहाँ पे एक आप मार्क लगाइए और यहाँ पे एक मार्क लगाइए और आप यहाँ पे एक मार्क लगाइए। इस तरीके से आपको डिफाइन करना है, मतलब ऐसे ही आपको मिलाना है। यहाँ पे इसको क्या करना है, मिलाना है एक दूसरे से। तो आपका नया जो कंपोनेंट आएगा वो क्या आ जाएगा, ये हमारा Z2 है तो यहाँ पे आ जाएगा P2 डैश, यहाँ पे आ जाएगा P1 डैश और यहाँ पे आ जाएगा P3 डैश। अब देखिए आपने P1, P2, P3 dash define कर दिया। अब चलिए हम लोग इसको और अच्छे से समझते हैं कि P1 dash, P2 dash, P3 dash की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए P1 डैश की वैल्यू जो होगी आपकी हो जाएगी P1 cos alpha one one. अब अल्फा वन वन क्या है, एंगल है हमारा, किसके बीच में, x1 और z1 के बीच में, x1 और z1 के बीच में एंगल है हमारा। फिर उस ठीक इसी तरह से हम P2 cos alpha one two लिख सकते हैं, P3 cos alpha one three लिख सकते हैं। ये हमारा P1 डैश होगा। P2 डैश को हम लिख सकते हैं इस तरीके से, P3 डैश को भी हम इस तरीके से लिख सकते हैं। बहुत ही सिंपल है ये, आप लोगों ने बहुत सारे ट्रांसफॉर्मेशन रूल पढ़े होंगे। फॉर सिंप्लिसिटी हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे अल्फा जो एंगल है उसको रिप्लेस कर देंगे ए से। तो हमारा जैसे कि मान लीजिए अल्फा टू वन लिखा है तो ए टू वन हो जाएगा, अल्फा वन वन लिखा है तो ए वन वन हो जाएगा, बहुत ही सिंपल। तो अब देखिए इसको हम लोग लिखते हैं कुछ समेशन के फॉर्म में, तो हमारा हो जाएगा ये, इस इक्वेशन को लिखेंगे पहले वाले को, तो P one dash is equal to हो जाएगा summation J is equal to one two three A one A one J P J. अब देखिए ए वन हमने क्यों लिया है, कॉस अल्फा को रिप्लेस करके लिया है। तो यहाँ पे देखिए वन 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 है तीनों, तो हमने इसलिए ए वन लिया, ए आई नहीं लिया है। और यहाँ पे जे हमने लिया क्योंकि ये वन टू थ्री चेंज हो रहा है, ठीक है। और फिर यहाँ पे हो जाएगा पी जे क्योंकि ये भी तो चेंज हो रहा है वन टू थ्री। तो सिमिलरली हम इसको पी टू डैश को भी ले सकते हैं, P two dash equal to J is equal to one two three and A two J, क्योंकि यहाँ पे टू फिक्स है हर जगह पे, और P J. P three dash को भी हम इस तरीके से लिख सकते हैं, J, J, J is equal to one two three, A three J and P J, simple. Which can be further condense into, अब इसको हम फर्दर लिख सकते हैं P I dash is equal to J is equal to one two three A I J P J. यहाँ पे हमने आई भी लिख दिया है क्योंकि हम तीनों को एक साथ में लिखना चाहते हैं, तो I is equal to one two three और J is equal to one two three, इस तरीके से। अब देखिए अगर आप आइंस्टाइन समेशन कन्वेंशन को फॉलो करेंगे तो P I dash is equal to आपका सिंपली हो जाएगा ए आई जे पी जे। ये है आपका ट्रांसफॉर्मेशन रूल। अब देखिए ये क्या होता है, यहाँ पे समेशन हमने क्यों गायब कर दिया, क्योंकि आइंस्टाइन ने एक हमें समेशन कन्वेंशन दिया था, उसमें हम समेशन का यूज़ नहीं करते हैं, उसको मैं कुछ अलग वीडियो में डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। तो ये है आपका ट्रांसफॉर्मेशन रूल किसी भी vector के लिए या किसी भी tensor के लिए from one coordinate system to another coordinate system. तो यहाँ पे मैंने tensor को पूरी तरीके से आपके लिए डिफाइन किया है। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, आगे की वीडियो में हम लोग कुछ और टॉपिक डिस्कस करेंगे। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.